अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। तो साथियों कैसे आप सब लोग। जैसा कि आपको पता है कि हमारी जो SSC GD के लिए एमसीक्यू की सीरीज चल रही है जिसमें हम प्रीवियस ईयर्स के एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं शिफ्ट वाइज, तो आज हम उसी का डे 12 डिस्कस करने वाले हैं। और डे 12 में हम क्या डिस्कस करेंगे वो सभी क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे जो कि SSC GD के एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं, जो कि 7 दिसंबर 2021 को पहले शिफ्ट, दूसरे शिफ्ट और तीसरे शिफ्ट में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। तो नेक्स्ट मंथ में जिनका एग्जाम होने वाला है, जितने भी लोग SSC GD के लिए जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सबको यहाँ पे अपनी एबिलिटी चेक करनी है। देखते हैं कि इन क्वेश्चंस में से आपका स्कोर कहाँ तक जा पहुंचेगा, कितने क्वेश्चंस आपको पता थे, कितने क्वेश्चंस आपको आते हैं, और जो क्वेश्चंस आपको आते हैं वो आपको अच्छी तरह से कर लेने हैं, और जो क्वेश्चन आपको नहीं आते हैं वो आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। तो चलिए देखते हैं कि आपका स्कोर कहां तक जा पहुंचेगा, कितने क्वेश्चंस आप सही कर पाओगे। ज्यादा टाइम भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। यहाँ पे देखिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, the human dash loses its power of accommodation at old age. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा बॉडी का पार्ट है या ह्यूमन का पार्ट है या ह्यूमन का ऑर्गन है, या इस तरह से जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से वो कौन सा पार्ट है जो कि ओल्ड एज में क्या होता है, अपना जो पावर ऑफ एकोमोडेशन जो है उसकी वो लूज हो जाती है। यानी कि ह्यूमन्स में ऐसा कौन सा पार्ट है जब ओल्ड एज होता हो जाती है ह्यूमन की, तो वो जो पार्ट है, वो जो ऑर्गन है, वो क्या करता है, वो अपना पावर ऑफ एकोमोडेशन लूज कर देता है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, नोज, आई, ईयर या हैंड। तो देखिए नोज की अगर मैं बात करूं तो जब इंसान, जब ह्यूमन बूढ़ा हो जाएगा, ओल्ड एज में हो जाएगा, तो नोज तो एज it is रहेगी। अगर मैं ईयर की बात करूं तो ईयर का क्या होगा, ये भी तो एज it is रहेंगे, है ना। तो इसके बाद यहाँ पे अगर मैं हैंड की बात करूं तो हैंड का क्या होगा, हैंड के साथ भी तो कुछ नहीं होगा। लेकिन यहां पे देखिए, यहां पे अगर मैं ईयर और आई की बात करूं, ईयर और आई जो है यहां पे थोड़ा बहुत आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि यहां पे क्या पूछा गया है, पावर ऑफ एकोमोडेशन पूछा गया है। तो पावर ऑफ एकोमोडेशन जो लूज करता है वो आई करता है, यानी कि जब ह्यूमन ओल्ड एज में आ जाता है तो जो पावर ऑफ एकोमोडेशन है वो किस पार्ट का लूज हो जाता है, वो आई का लूज हो जाता है, यानी कि देखने की क्षमता, देखने की क्षमता जो है आई में लूज हो जाती है। और अगर सुनने की क्षमता पूछी जाए तो वो जो है एयर में पॉसिबिलिटी है, ठीक है ना। लेकिन यहां पे जो है इस समय हमारा राइट आंसर क्या होगा, B part, that is eye हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, question number 2, who among the following is the first Indian woman to receive the Ashoka Chakra. चलिए बताइए इनमें से भारत की वो पहली महिला कौन है जिसे कि अशोक चक्र से नवाजा गया, यानी कि पहली इंडियन वुमेन कौन है जिसे कि ये अवार्ड दिया गया, अशोक चक्र दिया गया सबसे पहले। इंदिरा गांधी, किरण बेदी, नीरज या नन ऑफ these. तो यहाँ पे C part that is Neeraj हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रख लेना है।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 3, in which of the following states is Kolanalu dance form performed. आपको बताना है जो डांस फॉर्म है कोलानालू, ये किस स्टेट में परफॉर्म की जाती है, इसका संबंध किस स्टेट, स्टेट के साथ है? आंध्र प्रदेश, ओडिशा, केरला या नन ऑफ these. तो यहाँ पे अगर मैं ए पार्ट की बात करूं that is Andhra Pradesh हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following festival of Punjab is traditionally associated with the harvest of rabi crop. आपको बताना है कि इनमें से जो है वो कौन सा पंजाब का फेस्टिवल है जिसका संबंध रबी क्रॉप के साथ है, बैसाखी, मुक्तसर फेयर, माघी या नन ऑफ these. तो यहाँ पे जो है A part that is Baisakhi हमारा राइट आंसर होगा। और ये भी आपको याद रख लेना है, बैसाखी जो है पंजाब का फेस्टिवल है, ठीक है ना, उसका संबंध किसके साथ है, किसके रिलेटेड है, रबी क्रॉप्स के रिलेटेड है। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं, that is question number 5। तो फिफ्थ क्वेश्चन पे अगर, अ, मैं आ जाऊं, फिफ्थ क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे क्या पूछा गया है, as per census of India 2011 Bihar is the least literacy, uh, literate state with the literacy rate of. तो अगर मैं एज पर सेंसस 2011 की बात करूं, इंडिया में जो 2011 में सेंसस हुई है उसके मुताबिक जो है इंडिया लीस्ट लिटरेट स्टेट मानी जाए, मानी गई, यानी कि कंसिडर की गई, इसकी जो लिटरेसी रेट है वो सबसे कम आई। लेकिन आपको बताना है कि कितने प्रतिशत देखी गई वो आपको बताना है। 63.82, 65.52, 22.52 या नन ऑफ this. तो यहाँ पे ए पार्ट that is 63.82% हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रख लेना है। यानी कि जो सेंसस हुई 2011 की इंडिया में, तो उसके मुताबिक बिहार जो था इसे जो है लीस्ट लिटरेट स्टेट कंसिडर किया गया, लेकिन कितने प्रतिशत यहाँ पे देखने को मिला 63.82, ये भी आपको याद रख लेना है, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, who become the first foreign player to complete 5000 runs in IPL. तो आपको बताना है कि यहाँ पे वो कौन, अ, जो है फॉरेनर प्लेयर रह चुके हैं जिसने आईपीएल में 5000 रन्स कंप्लीट किए। तो ये जो उपाधि है किसको मिली है, ये मिली है यहाँ पे अगर मैं बात करूं डेविड वार्नर, मार्क वुड या डेली। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन की, ये मैं आपके लिए होमवर्क रख रहा हूं, ये आपको मुझे बताना है होमवर्क में इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है ना। डेविड वार्नर होगा, मार्क वुड होगा, डेली होगा या इनमें से कोई भी नहीं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करोगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 7, which of the following is not a matter. आपको बताना है कि इनमें से मैटर कौन सा नहीं है। तो मैटर की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे हमारा B part that is fire हमारा राइट आंसर होगा, और यहाँ पे मैंने नन ऑफ this include कर दिया, ठीक है ना।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 8, what is the minimum age required to become a member of panchayat. आपको बताना है कि पंचायत का सदस्य बनने के लिए मिनिमम एज क्या होनी चाहिए, यानी कि पंचायत का मेंबर बनने के लिए जो मिनिमम एज होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, 18 इयर्स, 21 इयर्स, 25 इयर्स या 36 इयर्स। तो B part that is 21 years हमारा राइट आंसर होगा। और जो वेटिंग, वोटिंग एज होनी चाहिए वो मिनिमम 18 इयर्स होनी चाहिए, आप अच्छी तरह से याद रख लेना। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 9, which of the following is the national sport of Sri Lanka. आपको बताना है कि इनमें से जो है श्रीलंका का नेशनल सपोर्ट कौन सा है, वॉलीबॉल, स्विमिंग, क्रिकेट या फुटबॉल। तो एज पर ऑप्शन यहाँ पे ए पार्ट वॉलीबॉल हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 10, which of the following teams won the IPL title 5 times. तो चलिए बताइए इनमें से वो कौन सी टीम है जिसे आईपीएल का टाइटल कितनी बार दिया गया, 5 बार दिया गया। Sunrisers Hyderabad, Chennai Super Kings, Mumbai Indians या नन ऑफ these. तो यहाँ पे C part that is Mumbai Indians हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 11, in which of the following years was the Communist Party of India, जिसे मार्क्सिस्ट के नाम से जाना जाता है, फाउंड इन ताशकंद। तो देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी कि मार्क्सिस्ट है, इसे कहां पे फाउंड किया गया, ताशकंद में फाउंड किया गया। लेकिन कब फाउंड किया गया, 1909, 1953, 1953 या 1920। तो यहाँ पे हम 1952 रख लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन ऑप्शन जो है रिपीट हुए हैं। लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूं डी पार्ट की, दैट्स 1920 हमारा राइट आंसर होगा। तो आपको याद क्या रख लेना है, ये जो कम्युनिस्ट पार्टी है जिसे कि मार्क्सिस्ट के नाम से भी जाना जाता है, इसकी स्थापना कहाँ पे हुई है, ताशकंद में इसकी स्थापना हुई है। कब हुई है, 1920 में हुई है, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number twenty, sorry question number 12 है, who among the following is the author of the book why I am Hindu. तो आपको बताना है जो बुक है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है वाई I am Hindu, ये किसके द्वारा लिखी गई है, शशि थरूर, विक्रम सिंह, मनमोहन सिंह या नन ऑफ these. तो यहां पे अगर मैं शशि थरूर की बात करूं, ये जो शशि थरूर है इसके द्वारा ये बुक लिखी गई है जिसका नाम क्या है, वाई I am Hindu. ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है, ठीक है ना। ये जो बुक है वाई I am Hindu किसके द्वारा लिखी गई है, शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 13, which of the following river flows into the Arabian Sea. तो अरबियन सी से यहाँ पे कौन सा रिवर फ्लो होता है? कृष्णा, नर्मदा, कावेरी या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे अगर मैं नर्मदा की बात करूं, दैट इज जो बी पार्ट है वो हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट इज क्वेश्चन नंबर 15। तो क्वेश्चन नंबर 15 की अगर मैं यहाँ पे बात करूं, which of the following hills is located in Andhra Pradesh. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सी हिल है जिसकी लोकेशन कहां पे है, आंध्र प्रदेश में जिसकी लोकेशन है। देखिए यहां पे अगर मैं बात करूं पहली ऑप्शन की, पालकोंडा हिल की, तो पालकोंडा हिल जो है इसकी लोकेशन कहां पे, इसकी लोकेशन आंध्र प्रदेश में है, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। दैट इज ए पार्ट इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, question number 16, Indira Gandhi memorial tulip garden which is Asia's largest tulip garden is located in. तो देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है जो टुलिप गार्डन है, ठीक है ना, टुलिप गार्डन, इसे जो है Indira Gandhi memorial tulip garden के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो Indira Gandhi memorial tulip garden या टुलिप गार्डन आप सिंपली कह सकते हो, ये जो है एशिया का लार्जेस्ट टुलिप गार्डन कंसिडर किया जाता है। इसकी लोकेशन कहाँ पे है? इसकी लोकेशन श्रीनगर में है। दैट इज सी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 17, in which of the following cities is the corporate office of North East Small Finance Bank located. तो इसका हेड ऑफिस, हेड ऑफिस ही पूछा गया है, कहां पे चला गया मैं नहीं, आपको बताना है कि ये जो ये किस सिटी में है, ठीक है ना। In which of the following cities is the corporate office of, हाँ इसका ऑफिस आपको बताना है कि किस सिटी में है, गुवाहाटी, अगरतला, इम्फाल या शिलोंग। तो यहां पे अगर मैं गुवाहाटी की बात करूं, दैट इज ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 18, which of the following hill station is located in middle Himalayas. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा हिल स्टेशन है जो कि मिडल हिमालयाज में देखने को मिलता है, कोंडा, मुनार, दार्जिलिंग या नन ऑफ दीज। तो यहां पे अगर मैं सी पार्ट की बात करूं, दैट इज दार्जिलिंग हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 19, Kalhana was was an author who wrote a Sanskrit poem about the kings of. तो आपको बताना है कि ये जो कल्हना थे, सबसे पहले आपको ये नोट डाउन करने हैं। देखिए ये जो कल्हना थे ये क्या थे, ये जो है ये एक ऑथर थे जिसके द्वारा एक पोएम लिखी गई, लेकिन वो पोएम कौन सी थी, वो संस्कृत पोएम थी, ठीक है ना। कल्हना जो थे ये फर्स्ट कश्मीरी हिस्टोरियन भी कंसिडर किए जाते हैं। और कल्हना की अगर मैं बात करूं ये एक ब्राह्मण थे और कश्मीरी फर्स्ट हिस्टोरियन थे, ये आपको याद रख लेना, और हिस्टोरियन भी थे और कश्मीरी फर्स्ट हिस्टोरियन भी थे।
तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं कल्हना की, तो इसके द्वारा एक संस्कृत पोएम लिखी गई है अबाउट द किंग्स। लेकिन किन किंग्स के रिगार्डिंग ये संस्कृत पोएम लिखी गई है? जो कश्मीर के किंग्स थे उन्हीं के रिगार्डिंग लिखी गई है। दैट इज ए पार्ट इसका राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 20, which of the following nation host the first Asian game in 1951। तो देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है, जो पहली एशियन गेम है वो कब होस्ट की गई? 1951 में होस्ट की गई। लेकिन किसके द्वारा होस्ट की गई ये आपको बताना है, जापान, इंडिया, इंडोनेशिया या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे B part that is India आपको याद रख लेना है, अच्छी तरह से याद रख लेना। जो पहली एशियन गेम थी वो कब हेल्ड हुई? 1951 में हेल्ड हुई। कहां पे? इंडिया में, ये आप अच्छी तरह से याद रख लेना। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 21, which of the following instrument is used to detect the record earthquakes. तो यहां पे देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको हार्ड बनाया गया है। इसको क्या किया गया है, इसको जो है कुछ अलग लैंग्वेज में कन्वर्ट किया गया है। सिंपली आपको बताना है कि अर्थक्वेक मेजर करने के लिए इनमें से किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। सिस्मोग्राफ, एमीटर, बैरोग्राफ या नन ऑफ दिस। देखिए अगर मैं सिस्मोग्राफ की बात करूं, दैट इज ए पार्ट ही हमारा राइट आंसर होगा। ये जो इंस्ट्रूमेंट है इससे अर्थक्वेक नापी जाती है। तो यहाँ पे 22 नंबर क्वेश्चन पढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, और लाइक करने के साथ साथ वीडियो को आपको शेयर भी कर देना है ताकि Jkp Smart को आपकी तरफ से सपोर्ट मिल सके और आपके फ्रेंड को जो है आपकी तरफ से हेल्प मिल सके। तो आपको क्या करना है, वीडियो को जो है लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और साथ ही साथ बेल आइकन पे प्रेस करना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और जब आप बेल आइकन पे प्रेस करोगे वहां पे ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना, उससे आपको मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाओगे। और जितने भी लोग नए हैं प्लीज एंड प्लीज जो प्ले लिस्ट है वो एक बार जरूर चेक कर लेना, क्योंकि हमने इससे पहले बहुत सारे शिफ्ट जो है किए हैं, वो ऑलरेडी मैंने करा के रखे हैं। तो SSC GD क्लास के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहां से बाकी के शिफ्ट देख लेना अगर आपने वो मिस किए हैं, इंपॉर्टेंट है, उन्हें एक बार जरूर देख लेना। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 22, who among the following is the author of the book my country my life. देखिए आपको बताना है जो बुक है माय कंट्री माय लाइफ किसके द्वारा लिखी गई, इसका ऑथर कौन है? अन्नी हजारी, एल के अडवाणी, प्रणब मुखर्जी या नन ऑफ दीज। तो यहां पे अगर मैं एल के अडवाणी की बात करूं, दैट इज बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that's question number 23, Marco Polo came to India between 1292 टू 1294। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना, अगर मैं मार्को पोलो की बात करूं तो ये इंडिया आए थे, उन्होंने इंडिया विजिट किया था इस टाइम पीरियड के दौरान, लेकिन ये कहां से आए थे? वेनस, पेरिस, लिस्बन या नन ऑफ these. तो यहां पे अगर मैं वेनस की बात करूं that is a part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 24, local government bodies for the urban areas are known as. तो इन्हें किस नाम से जाना जाता है? Council of states, panchayat, both A and B या नन ऑफ these. तो काउंसिल ऑफ स्टेट के नाम से जाना जाता है, that is a part हमारा राइट आंसर होगा। और काउंसिल ऑफ स्टेट्स का दूसरा नाम क्या है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that's question number 25, which of the following is the traditional dress worn by the man and women of Kashmir. यहाँ पे देखिए कश्मीर के रिगार्डिंग क्वेश्चन क्या पूछा गया है, आपको बताना है, सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा ड्रेस है जो कि ट्रेडिशनल ड्रेस है कश्मीरियों का। तो कश्मीर के जितने भी बंदे हैं उनको तो ये आएगा, लेकिन बाहर के लोग जो है उनको भी आना चाहिए, लेकिन फिर भी किसी किसी को पता नहीं है, लेकिन जो लोग अवेयर होंगे कश्मीर के रिगार्डिंग उनको पता होगा। यहाँ पे अगर मैं कॉमन ड्रेस की बात करूं जो कि सर्दियों में ज्यादातर पहना जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं फेरन, ठीक है ना, फेरन। और इसे अगर मैं बात करूं, अगर फेरन के नाम से आपको समझ में नहीं आएगा तो इसे गाउन भी कहते हैं, ठीक है ना, गाउन भी इसे कहते हैं। लेकिन कश्मीरी जो टर्म है वह है फेरन, और ये कॉमन ड्रेस मतलब कॉमन ड्रेस है जिसे कश्मीरी कल्चर भी कहते हैं, ठीक है ना। फेरन जो है कश्मीर का कल्चर है। तो आपने हर एक बंदे को देखा होगा, स्पेशली विंटर्स में जो है कश्मीर का जो भी बंदा होगा वो फेरन लगा के होगा। और बीच बीच में सर्दियों में मैं भी लाइव आता हूँ, पिछली बार मैं लाइव आया था तो मैंने भी फेरन पहना था, ठीक है ना। तो बहुत सारे लोगों ने देखा होगा लाइव सेशन में फेरन किस टाइप का होता है, जो बाहर के हैं उनको अगर पता नहीं होगा तो उन, उनने देखा होगा अच्छी तरह से। तो ये जो ड्रेस है ट्रेडिशनल ड्रेस है, कॉमन ड्रेस है कश्मीरियों की, ये आप याद रख लेना, सर्दियों में इसे ज्यादातर पहना जाता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, which of the following tribes celebrates Kali Plod festival. तो ये जो फेस्टिवल है काली प्लोड, इनमें से कौन सा ट्राइब इसे सेलिब्रेट करता है? Naga tribe, Meena tribe, Bali tribe या कोदवा ट्राइब। तो यहां पे अगर मैं बात करूं कोदवा ट्राइब की, that is D part हमारा राइट आंसर होगा। और आपके लिए होमवर्क है, आपको बताना है जो कोदवा ट्राइब है ये इसका संबंध किस स्टेट के साथ है, किस एरिया के साथ है, वो आप मुझे बताओगे, ठीक है ना, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 27, who is the author of the book Obama the call of history.
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बताना जो बुक है Obama the call of history किसके द्वारा लिखी गई है? पीटर बेकर, एम के जॉन, मनमोहन सिंह या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे अगर मैं ए पार्ट की बात करूं दैट्स पीटर बेकर हमारा राइट आंसर होगा। और हाँ, कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बता देना कि ये जो हम प्रैक्टिस सेट्स कर रहे हैं शिफ्ट वाइज, जिसमें हमने बहुत कुछ किए हैं, तो इनकी जो आ, मतलब इनका जो कोडिंग है, ये जो हम कर रहे हैं ये किस लेवल के हैं, आपको किस लेवल की लग रही है, आपकी प्रिपरेशन किस हिसाब से है, क्या इस जिस हिसाब से यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपकी प्रिपरेशन इसी हिसाब से है या यहाँ पे जो है टफ ज्यादा पूछे जाते हैं। आपको ये जो क्वेश्चंस की लेवल है किस प्रकार की लग रही है कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बता देना। और ये जो क्वेश्चन है इनमें से आपको कितने क्वेश्चन आते हैं ये भी आप मुझे बता देना, एवरेज में आप बता देना कि आपको ये सीरीज जो है हमारी चल रही है प्रीवियस ईयर्स की शिफ्ट वाइज जो हम कर रहे हैं, क्या आपको ये टफ लग रही है या ईजी लग रही है, और आपकी जो प्रिपरेशन चल रही है क्या इसी हिसाब से चल रही है कि इससे मीडियम हिसाब से चल रही है, इससे लो चल रही है, अच्छी खासी चल रही है, वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना ताकि मैं भी समझ सकूं कि आप कहाँ तक जा पहुँच रहे, मतलब कहाँ तक जा रहे हो। तो आज की इतनी ही क्लास थी, यहाँ पे क्वेश्चंस आज के इतने ही थे। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। किसी भी रीजन से अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना है। चैनल पे जितने भी लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, आपको बताता चलूं, इससे पहले हमने जो शिफ्ट किया है उसमें भी हमने तीन शिफ्ट एक साथ किए हैं, यानी कि एक ही वीडियो में हमने तीन शिफ्ट की हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, हर एक इंपॉर्टेंट है, इससे आपकी प्रैक्टिस जो है अच्छी तरह से हो जाएगी और आपको जो है अपनी प्रेपरेशन की लेवल जो है पता चल जाएगी। तो इन प्रैक्टिस सेट्स को मिस ना किया करें। मेरे पास समय कम ही है, आजकल जो मेरा शेड्यूल चल रहा है वो बहुत ही ज़्यादा बिजी है, लेकिन फिर भी आपके लिए क्लास ला रहा हूँ, तो इनकी कदर करो। और आपको बताता चलूँ कि इससे पहले जो हमने शिफ्ट किया है एक ही वीडियो में हमने तीन शिफ्ट किए हैं, अगर आपने वो मिस किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपके स्क्रीन पर वीडियो शो हो रहा होगा, तो एक बार क्लिक करके पूरा वीडियो जरूर देखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।